लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करेंग एकना की रिए लेट्स अल्टरा चनल्स करेंगी करें अल्टरा चनल्स करेंगे तर्ण चाहिते हैं शोस्सक्राइब करेंगे नहीं। झाल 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 Maddie प्रेजर एक प्रेजर आटेजिए प्रेजिए प्रेजर प्रेजिए गुणिए अटेजिए जाने वारी तरफ़ देर नंबर स्ट्राइबने प्रेजिए पर आरगी। कि मत प्रेजर प्रेजर आरऑ स्ट्राइबने जらOh Drug Dynasty प्रेजिए प्रेजर लुणिए अटेजिए आरगी। क्यों ख़डाया रहे तू या बहर आजा या पुराधल जा भी स्टार चाहरे मैं आपर खड़ा ऊंपर क्या हो रहा है सब को कबर करने के लिए तुम कुट को बहुत हैंसम समझते हो क्या जो सब को तुम दिखाना चाहते हो ए पूना से लेके हैद्राबाद तक मच्छर की तरह मेरा कून चुझे सब्सक्राइब तुम यहां आपका नाम सनी है जी हां धत्रेकी तुम को टीवी आइटिस्टों होगे हम यह समझे थे आस्तम लाइल मारने के पूरी तयारी करके आए थे थे राड़ लग हमार लिया गुड लग है वैसे इस हैंसम को नहीं संभाल लंगी हां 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 है मोटू अंदर जाने दे कि यह हां हुआ कर दो अंदर कर दो कि मनुझी है यह ध्यान भंक कर दिया मारा सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूड ये नजर तन मन हम हारे बस जा सासों में मेरी अर्मा तुम सारे तु है जुनु तु है सुकुन तेरा रूप देखना जजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कि वाव सिंपली सुपब सर बहुत बढ़िया गाते हैं आप कंग्रेट्स एंक्यू आपका गाना सुनकर दिल में कुछ-कुछ होने लगा था आप यहां पर जॉप करते हैं क्या नहीं आपका क्या कोई बिजनिस है नहीं यार यह घूमने के लिए आए होंगे हैं नहीं तो फिर आप कहां से आरे सर जेल से इसा नहीं हो सकता सर आप हमसे मजाग कर रहे हैं नहीं मैं सच क्या रहा हूं साथ साल के जेल की सजा काटकर मैं आज ही छूटकर आया हूं साथ साल की जेल की सजा काटने की वज़ा, रेप, मुर्डर, रॉबरी, ये सब गुनाह करने वाले को इतनी लंबी सजा मिलती है, तो फिर आप वो कि अरि पुझे तो, मैं ताया मुझे दो, मैं लूगी मैं लूगी वाला अरे हमारे बलून मेरा है, फिर पकड़ा, रुख जाओ, रुख जाओ बुझे दो, आंजे या है यह वारा है अंटी तुम्हारा है क्या? आउटी लेलो वाट्स नेम मोनीका अच्छा आंटी पर रने के लिए आप ही आई है ना बिल्कुल चुहाई तुम्हें कैसे बता? आप लोगों को अपना तामान लिचाती हुए देखा था आंटी जाती दि आंटी रहाई थाइंक यू फैन और टूब लाइट मैंने फिट कर दिया है और कुछ कामोगत मुझे बुला लेना अच्छी बात है थीक दादी मा दादी मा हां क्या है बेटा सामन सब आगया है ना सब कुछ आगया घर बढ़िया है ना उधर तो मेरा दम घुटता था इस घर को देखो कितना बड़ा कितना अच्छा है यहां सब कुछ पास में भी एक तरफ जेनरल स्टोर दूसरे तरफ राशन की दुकान उसके इसका मतलब आपको यह जगा बहुत पसंद आई मुझे बहुत पसंद आई तुझे एक चीज दिखाते हूं आँ देख तो यहां से तेरा कॉलेज कितना नस्दीग है आज दिपावली है ना तू जल्दी से नहाध होकर तैयार हो जा हम लोग मार्केट जाकर पूजा का साम सत्यम शिवां सुंद आई मुझे आई लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूंड ये नजल तनमन हम हारे बस चासासों में मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनू तू है सुपू तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवां सुंदरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कर दो ही बंदगी है रहता जो नजरों में दुनिया उसे देखे मन में है किसके क्या कभी ना कोई सोचे दिल की है मेरे वो सपनों की रानी मैं हूँ सागर तो वो लहर है दीवानी खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तू आए सच में मिले ना कभी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कि एल लव खी show मुआ करना सबकिकर ददया ही ये ही बंद। कर दो कर दो मेरे तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस-नस में मेरे मिसरी सी घुली कोयल से तेरी मिठी है बोली तू है सुकू मेरे इस मन का कर ले तू मेरा यकीन तेरे पिना मैं जीना सकू तुम हो मेरी जिन्दगी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तनमन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तु है जुनुम तु है सुखुम तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है लव ही जिए लव ही जव ही ज सबस्टा है हम चाहे लिजए में लव ही बढ़ा श्रबसनी है प्रेंग को सब्सक्राइब बागवान और अधर कि दुखान खुल गई होगी मैं लेट पहूंचूंगा तो ग्रांगों क्या होगा तो तो यहां होगा दो अधर कि जल्दी से नाश्ता त्यार नहीं कर सकती महाराने की तरगूंगी बनकर पेपर लेकर बैठी हुई है सुबह के समाचार छोटा नगर शुक्रवार नवंबर चौधा बेट कॉफी पहुंचाने के बाद भी टांट खाती हुई पत्मी कॉफी तो लेकर आई लेकिन जगा-जाक्च्व नहीं अपने प्यारे से पती को दिलो जांसे चाहते हुए भी उसके मन की कामना पूरी करने व प्यादार करता व्यपुर्ण भी वी औरे समाचार में लिखाया क्या तुप पड़कर सुना रही है वो सब ठीक है मेरा टीफिन तयार किया आए कि नहीं किया वह मैंने सुबही खा लिया आपनी तरफ तुम इतना ध्यान मत दिया करो थोड़े द्यान मेरी तरफ भी दिया क पर लेफ्स साइड में तुम्हारा फोटो होगा राइट साइड मेरा फोटो होगा एक दिन लोग उसे पढ़ेंगे दूसरे दिन लोग भूल जाएंगे कि पेपर में क्या लिखा हुआ था मुझे बैसे देर हो रही है जलता हूं हाँ हाँ बहुत देर हो गई थी अब क्या करें लड़कियों के दर्शन हो गए वारे वाह आज तो मेरी चांदी चांदी हो गई शाबाज शाबाज अरे लेट हो रहा हूं चलता हूं अरे बाबरे अभी तक शौप नहीं खुली है फिर अपना धंदा आगे कहां से बढ़ेगा किसी भी वरकर को टाइम की ज़रा भी कदर नहीं है क्यों मैं इतना लेट क्यों रात को लाश्व सिनेमा देखने गया था सर इसलिए लिए लिए तुझे धुमा कर तो लाश्व सि अरती उता रहा है वह इडियेट वह सारी दुकाने खुले या ना खुले कोई बात नहीं है लेकिन यह जो है इमर्जेंसिय दुकान है सला एक दिन मैं लेट आ गया तो तो मुझसे भी लेट हो करके आएगा खड़े-कड़े मूग क्या देख रहे तु आइम देख ज़रा जल्दिकर ठीक है सब देख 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 लिया तुन्हें दुकान के खुलते ही सारे इलाकिये की रावनक बदल गई वह किसलिए पता है ना नंबर वन विस्की सिर्फ हमारे यहां मिलती है समझगे लेकिन अभी तक और तो नहीं है सर तो क्या आप अपने जेव से पैसे निकाल कर देने वाला है चार सो रूपे की एक बॉटर आती है तेरे अगात है क्या चल अपना काम कर आज के दिन लगता है मालिक अपने घर से चड़ा कर आया है जब तक मेरी शौप में नहीं होती जब तक मैंने चलाता कि इतना बड़ा करोड़ पती तो मैं सीधे उसे अंदर तफल कर देता हूँ गुरु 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 क्या है यह गुरु क्या हुआ मैं बोतल खरीदने आया था आपने दुकान बंद कर दिया मून खराब हो गया तेरे जैसे कितने ही चेले को पहले मूर्क बना कर छोड़ चुका हूँ एक मिनट बात तुझे सबसे पीना किसने सिखाए रहे मेरे गुरु ने और आज तुझे जब बॉटल नहीं मिल रही है तो तेरा मूँ जुग गया नहीं छोड़ो इसलिए चल शटर बंद कर आज कर मैंने बोनी भी तो मेरे खामान पे लानास है अलो है अलो है गुड मॉनिंग मैम गुड मॉनिंग चलो आओ बैच जाओ क्या हुआ मैम आप बहुत उदास लग रही है ऐसा कुछ नहीं है इंदू एक चोटी से प्रॉब्लम आ गई है आज शाम को अनात पच्चों के लिए एक प्रोग्राम अरेंज किया था ना हाँ उस प्रोग्राम में गाने वाली लड़की अचानक बीमार पड़ गई है वैसे हमने दुसरा सिंकर अरेंज करनी की कोशिश की लेकिन लास्ट मोमेंट पर वो भी मुकर गया सारे टिकट बीक चुके हैं और प्रोग्राम नहीं हुआ तो बड़ी बेच्जिती हो जाएगी इसलिए क्या करूं समझ में नहीं आ रहा अरे हा मैम हमारे महले में एक लड़का रहता है वो बहुत बड़ी अगाता है अगर आप हां कर गई तो मैं उसे बुला सकती हूँ लेकिन अगर वो अक्यला गाएगा तो प्रोग्राम खराब हो जाएगा इंदू इसा नहीं होगा मैम आपने उसकी आवाज नहीं सुनी है एक बार उसकी आवाज सुन लेंगी न तो मेरा डिसिजन चाही लगेगा अगर तुम्ही इतना confidence है तो उससे से हम गमाते हैं वो देखने में कैसा है अरे ऐसे मेरे उसकी आवाज ही सुनिये सामने से देखा ही नहीं वो गाने वाला कहां रहता है उसका पता लगा कर एड्रूस लियाओं मैम अरे यार बालू हम लोग जिंदिक बार इसी तरह से केबल का कनेक्शन देते हो कब तक जी रहेंगे यार अपनी रेंज में कुछ आ गई तो बदल लेंगे तो जाए ये टीवी हो जाए वो टीवी हो मेरा नाम आता है यहां सू चैनल तुमने देखा है क्या चैनल ओपन करते ह यहढ़ा नाम आएगा यह खाने की बात एका अपनी रिंग में आएगा तो बदल के देख लेंगे आहसी हैता काम कर जान की तो पकड़ से चैनल पकड़ रहा है कि नहीं तू देक बता ना तो ऐसे बसूरे सुर पकार क्या बुलाए कि अब मैं बुलाता हूँ तू देख ते मैं नहीं इने काम बोला था वन छोड़ कर यह क्या कर रहा है डारलिन्ग व क्या है कर और भिन्द कर से पाइस कर मैं क計 है कैसा देखा हो यह पता है। कहली स्लली पुर। है विला कम ऑनी चाहरा शर्म अब्जूद औरतों की अक्टिंग करते हैं अरे यह बात तु जानता है कि नहीं जानता बालू जाने आज सुबह किसका मुझ देख करके उठा था सनी सनी एक एक आदमी तीन तीन चार चार बनकर दीख रहे हैं सनी का है जरा बता तो यहां पर नहीं है वो यहीं पर होगा या आने दे उसको मैं देखता हूं फिर यहां कर ऐसे बड़ बड़ कर रहा है जैसे हम लोगों को फैक्ट्री का कॉंट्रेक्ट दिया हो यह बात नहीं है यां तो वो किज़र है तुझे चाय नाश्ता चाहिए ना हाँ मिल जाएगा चल उदर से थोड़ा हाथ लगा ठीक है अरे कुत्ता है यार यह तो अपना ही कुत्ता है जिमी सर थोड़ा आप साइड हो जाए अगर तुझे इतनी तकलिफ हो रही है तो तुही बाजू में उठाके रख दे खटिया समेट यह तो अपना बोज उठाकर मेरे सर पर लाग गया वैसे लस्वा चली जारा उठाए इसको अरे तुझे एकल है क्या इसको कही और ले जाकर नहीं रख सकता अरे यार करम फुट गए और सुवक्कड चल उठाए से राद बर कहां मरने गिया था क्या मालूम अरा था यह क्या रहे था करें असरी नमस्ते भाई था दुरू नमस्ते क्या वे अब क्यों बेर नहीं पहचाना निककर वाला भाई को तुमने सलाम नहीं किया मसल दूंगा गलती हो गई भाई दोबारा ऐसा नहीं हो गई पहली कर रहा हूँ जाता हूँ इस तरह आ रहा है जब तक वह पैसा नहीं दे उसे मटन नहीं देना भाईया वो यसे रिया का गुंड़ा है जानते हो फिरभी पंगा क्यों ले रहे हैं अभी तक तो सब कुछ ठीक था, चले गई, अपने आजबी से 6 kg मटन बिजवादे, 6 kg क्या, पाउ किलो भी नहीं बिजवाओंगा, पहले का पैसा चुकाओ, क्या, पैसा पैसा लाओ, क्यो, क्यों, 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 किस से तू पैसा मांग रहे हैं, ये निकर वाले भाय इसे तु पैसा मांग रहा है तो मुझसे बड़ा गुंड़ा है मेरे पास गाड़ी या बाइक निए इसने तु मेरा मयाख पुड़ा रहा क्या यह सुन मेरे पुराने याड लोग सब जेल से छुट कर रहे हैं एक 6 किलो का फर्स्ट टीमा बनाकर साथ पूरी जांक का बोटी कर दूंगा अरे यह क्या वाके जा रहा है तो यह ज़त से पैसा देगा तभी तुझे मतन मिलेगा यह निक्कर वाले भाई से पैसा लेकर तू कर सकता हूं मैं पैदा होते इंसानों की बोठी-बोठी-बोठी ुटी-काड आ रहा हूं जल्बाग यहां से आग जाउं मैं कि मुझे भागने के लिए कह रहा है मरिविए बक्रे बेचने वाला तू मुझे भगाएगा तो इस पर तुने चाह पर उठाया सिर्फ उठाया नहीं अधार्द में कि दूगा हाँ ला-ला-ला मेंडम मेडम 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 मेरे मेरे मॉण्षण इस भंट प्लीस मुझी पर रिक जया कर दो तुम लोग रोज मुझे इस तutan दर्शन को मैं तुम्हें एक बर कonna कुछ लेंगे मैम चीक है तुने देखा क्या खुद अंदर जैसा चलाता है और मुझे कहता है चल जा स्क्यूज मी यस प्लीज हमें किसी का पता पूछना है मुझे 86 रुपीज चाहिए वो तो मिल जाएगा रात में यहां पर एक लड़का गाना गाता था आप उसे जानते है कान सनी ओ उसका नाम सनी है उससे तुम्हें क्या काम मेरा नाम इंदरा है पास कई कॉलेज में पढ़ाई करती हूं हमने अनाथ बच्चों की मदद के लिए प्रोग्राम अरेंज किया है उस फंक्शन में उसी लड़के से गाना गवाना है इस वक्त वो कहां मिलेगा वो मु नहीं तो अनाप्शन आप बाते मत करिए मेरी मर्जी मैं उसकी बोटिया बना करके गोटिया खेलूंगा उसको फाइव स्टार होटल में ले जाके बरतन साफ कराऊंगा चाहे मैं उससे आर्गुमेंट करू या सब पर मारू उसके लिए वराइटी वराइटी की आर्गुम इस इस विए शुच और युदो और अज़िए वराइटी शुच रुपीज दे दो बीक मंगना बंद करो चलो इनुचा थे और युदो मुझे मेरे हखका इतिश्च रुपीज दिया और फ़रे बाजार मुझे इंसल्ट भी कर दिया इस वेरी बाड आप जल्दी से यहां से जाईए आगे ट्रैफिक जाम है नहीं सोचा था आज करेक्ट टाइम आफिस पहुंचूंगा कौन है जो रोट पर टेढ़ा खट के डाल कर सोया है आखिर कौन है यह से तो एथे ही परेशानु इसकी तो लगता है रात को कोई इसका मडल करके इसे खाट पर लिटाके बीच रोट पर छोड़ दिया है देखते ने उसके खाट पर चापर है देखो भाई चापर में खून इसमी यहां पर इतनी भीड क्यों है कोई गुंडा साड़क पर खटे डालका सो रहा है उसके बाजु में खून से लटपस एक चापर भी पड़ा है यह क्या है मैम कोई गुंडा यहां पर आकर आराम से सो रहा है और पबलिक खड़े होकर तमाशा देख रही है इंडू हमे मैं चाहिए यहां मैं यहां चाहिए लेके है करे मैं कि वो लप्रे में फास्ट जाए मिंगे उसको रखो कि चलो इंदू हमें लफड़े में फासना है चलो यहां से चलो इंदू चलो रहने दो उसे इतने सारे लोग यहां पर खड़ें कोई कुछ बोली ही निया फिल्म चल रही है क्या यहां पर उससे सबक नहीं सिखा सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि क्या बात है यहां मेला कैसा लगा हुए यहां मेला नहीं लगा है आप इस सड़क पर खटिया डालकर सो रहे थे मैं यहां घटिया कि साथ कैसे आ गया रास्कल गहींगा अकल नहीं क्या तुम्हें क्या वात है मेडम तुम पर भड़क्यों रही है समय है गुरू समझ गया चल चल अपना काम कर कि यह चापर यहां पर कैसे आ गया अटो तुम गाड़े निकाया मैडम आप नेटिये चलो आओ ना इंडी दर्जा आओ अिए अगहां तुम यहां अब लिए अपनी जान बचांव करके तड़ा रहता पता है क्यों एक सीनियर शराभी हो के मैं तुम जैसे शराभियों कि जान बचाने के लिए मैंने इतना बड़ा कदम इसलिए उठाया क्योंकि हमारे देश के शरावियों में कोई यूनिटी नहीं यूनियन मीटिंग चल रही है तुम शौर मत पजाए आपर मैं अंदर मर जाओंगा से ताइस रहा बिलकुल तो मेरे प्यारे दोस्तों आज के दिन से मैं तुम्हारा य अरे अरे अब चुटकुले सुराना छोड़ो अंदर काउन बंध है शटर उठाके दिखाओ मेरे चौनिक नहीं मिलता है यहां पर इसलिए तो यूनियम बनाने की मेनत कर रहा हूं मैं कौन है मेरी पर्मीश की मेरा शटर खोड़ रहा है हलो तनी सहाब नमस्ते जी तो बता किस्ता पैसा बरवाद पता है तुझे अरे मैं भी इंसान हूं यार मेरे अंदर भी इंसानियत बाक्की अभी तक एक कॉर्टर दे क्यों रे तू भी हमारी यूनिम ने शामील हो गया क्या इतनी सुबह सुबह आकर शुरू हो गया चोटू इसका ढकन ऐसे घुमा कर नहीं इसको लाजाता इसके लिए स्पेशल टेखनीक होता है टेखनीक ला यह तुमारे लिए तुमारे लिए मेरे लिए एक्स्क्यूज में क्वाटर जाते ही मैं सब कुछ भूलिया यह मस्तमाज लेना तुम मेरे केबल के पैसे लाओ बाबो आई ये धर आया कॉम्रेट्स बहनी हो गई तुम लब भी शुरू हो जाओ अब ने यह मेरे पैसे नहीं दूगा तुम शराब पीकर बेहोश हो कर रोट पर पढ़े होगे तो कोई चुरा लेगा तुम्हारे पीछे लोग तुम्हारे बारे में क्या क्या कहते हैं इसलिए केबल के पैसे करके अपने पास रखें चाची को देने के लिए यह क्या करें आप रोट पर बच्चों जैसे रूर रहे हैं चोटो तू मेरी फैमली के बारे में इसना ज़्यादा अच्छा सोलता है और मैं हूँ तो क्या हुआ चाचा तुमने क्या गलत किया ठीक नहीं किया होगा आज मैंने कंजान लड़की के सामने कौन सी लड़की इंद्रा नाम है उसका पास के कॉलेज में पढ़ती है अनात बच्चों की मदद के लिए वो लोग यह प्रोग्राम कर रहे हैं तू वहाँ पर गाई में तू न जाए इसलिए मैंने उन्हें उल्टा सीदा समझा कर यहां से वापस देज दिया स्टेश पर एक बार गाना गाने के मौके के लिए कब से इंतजार कर रहा हूं पता है आज हाथ में आया हुआ मौका तुमने मिस करवा दिया चाचा कम सी कम उस लड़की का एड्र कर दो मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बन्दगी है तुझे ढूंद ये नजर तन मन मैं हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जा मैं वारी तु है जुनुप तु है सुपुप तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम्षिवं सुन्दरम मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बन्दगी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्पों से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी है गुली कोई अलसे तरी मीती है बोली तो है सुको मेरे समन का अप कर ले तू यकिन तेरे मिना मैं जीना सखू तो है मेरी जिन्दगी तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुनरम मों मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बन्दगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन में हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जाओ में वारी तू है जुन्दगी तू है सुको तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुनरम मों मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बन्दगी है हुआ है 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 अरे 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 अंदर का लेडीस टॉइलेट में जाग रहा है चलो अंदर चल कर बता देंगा अ अरे यार रुकना यह अन्या है सच क्या रहा हूं केबल कलेक्शन लगाने के लिए उस बेवड़े को हमारे पीछे लगाकर खुद लड़कियों के पीछे घूम रहा है अपना करेक्शन विट करने ऐसा नहीं चलेगा यह मैं भी जानता हूं चल माचिसला नहीं है नहीं है एकस्कूज मी वेब्स आप लोगों के पास माचिस है क्या दी ओ इतनी गुसा क्यों डेहों मैडम बजेंटेल में आग लगा कर फिर से दिया जलाने के लिए मैंने तुम से माचिस मंगा तो तुम्हें गुसा आ रहा है क्या चुप बक्वास पंद कर रासक एई तेरे चेहरे में कुछ बदलावसा नजरा रहा है वो क्या है ना सारी मर्दानी निशानिया हटा दी है सेवेन ओ कलॉक ब्लेट से शेव करके सारे जिस्म के बाल भी हटा दी है अब मैं कैसी दिख रही हूँ यह तेरा लुक कैसा है तुम्हारी मुझे भी मुझे बहुत खलने लगी है हाँ तुम समझते नहीं हो ना मैं ब्यूटी पालर जा रही हूँ आईब्रो का शेप चेंज करवाने चलती हूँ टाटा अब आईब्रो शेप मर्द लोग भी करवाते हैं क्या अब चुप क्या मालूम ओ भाई जरो सुनो भाई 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 मुझे गांधी नगर जाना है भाई आप लोग को पता है तो बताओ ना मुझे वाई ड्रस इसको एड्रस बता दे हमारे पास इतना टाइम है इस शेहर का चप्पा चप्पा का एड्रस जानने वाला एक ही अदमी है वह देखो वहां है वहां है जा उससे पूछ ले भाई आप मुझे बात बताईए उसके गले में रुमाल बंदा हुआ है वह तो मुझे कोई भाई जैसा लग रहा है आप मिलवा दीजे ना मिलवा इने छ ना मेरा नाम सब्सक्रार चमयन ऑद है डू है वहां पराव तो तू फिकर मत कर सही जगर पहुचा दूगा चल तुझे मैं सही रास्ता बताता हूं यह क्या लटक रहा है रेलवे ब्रिज से अभी खरीदा है 15 रूपीज में उसके साथ यह फीटा भी फ्रीमियम मिला है तेस्स बहुत बढ़िया यह बहुत जल्दी है अड्रस बता दो थे वही है अच्छा वहां मुड़ जाना हम है समझ गया उसके आगे नाल आ बहुत करके आगे जाना सामने एक रास्ता है समझ गया तो ठीक है उसके बाद पीछे आने आगा पीछे पीछ्शाने का अजी तो जगह है तो जगह है यह सामने तुझे मौल दिख रहा है देख तब उसने बनाया था जोड का प्रनाम करो जो विंदा गो इंदा ऐसे ही रोगा जी आगया जी आगया जी अब देख लेप लिप से राइट में आगया जी फिर लेप मुड़ गया जी फिर इस तरफ गली में मुड़ जा तू यहां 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 तक तो, पहुंच गया नैं, मैं ने तुझे एक गंटे से, सारे राच्टटे उस और फिर पॉच्त जा जाउयाgroup बहुत बहुत हो गया है रुको मैं दे रहा हूँ एक साही है मेरे पास राख लो तो तुम्रभाड यूहीं भटकता रहता पर तुझे नहीं मिलता तो सस्ते में अपनी जगा पहुंच किया यह मैं था जो तुम्रभाड पहुंचा दिया नेकर वाले यह देख लिया ना मेरा कमाल आगया नमाल है मस्तान यली तैयार कर एक किलो कि मा आ रहा हूं है विनायक जी मेरे फ्लावर गार्डन में रहेंगे क्या देवा विनायक मुझे अगर स्टेश पर एक बार गाने का मौका मिल गया तो मैं गायक बन सकता हूं इसलिए इस बाग का ये फूल आज में तुम्हें अर्पित करता हूं पता है आज मैंने तुम्हें इस फुलवारी में लाकर क्यों बिठाया है इन फूलों को देखो एक एक फूल लड़कियों की तरह खूबसूरत है मैं यहाँ जब भी आता हूं यहाँ की हर कली मुझे बड़े प्यार से देती है ये बाग प्यार की निशानी है जो मुझे मेरी माने भीजे हैं इस बगीचे में जब तक बाहर है तब तक मैं समझूगा मेरी मा बहुत खुश है तब ही तो ये फूल में तोड़ना नहीं चाहता है इसलिए ये फूल तोड़ने के बज़ाए मैंने ये सारा का सारा बगीचा तुम्हारे चाड़ों में रख दिया है जिससे मुझे फूल तोड़ते समय दुख भी नहों और आप यहां पर रहे कर खुश भी रहे ओके इसार पीचे स्मू कर रव्यार तो फिर में क्या करूं पता खें नमस्ते सर क्या बात कौन हो तुम मैं C__ मुझे आपसो थोड़ा काम है पहें केवल कनेक्शन लगाना है क्या नहीं सर लटकेक्शन करवाना है लव मुझे शर्म आ रही है जी component लगता है सिटी कबल के स्पॉंसर आया है तो थोड़ी देर कंट्रोल मेरा मुझे इनसे बात करने दे बोलिए आपका कनेक्शन कहा लगाना है वो क्या है न भाई पास वाले कॉलेज की अनीता नाम की लड़की से प्यार करता है फिल्म के दो ट्रिकट भी खरीद के रखे हैं म समय नहीं है भाई भाई तुम कुछ रास्ता बताओ ना उसे किसी तरह इसके साथ भीजवा दो तुम क्या कहते हो यारो दलाली करने के लिए कह रहा है अरे कूल डाउन बाबा वैसे हमारा असल काम क्या है समाह सेवा करना ही ना जूते चपल खाते रहो और मज़े करते रहो मैंने समझाया ना थेरे ही वज़ा से मैं चूफ हूँ जल कहीं और चलते हैं चल बेरा डाउन खराब कर दिया अरे रेरे पर अरे बोड कहां लेकर जा रहा का लेकर जा रहा ज़ा नहीं कि देख लिए तु बढ़े कि इतना अच्छा गा सकती है में नि का था ना है तूंग गई हो हर किसी के जुबाँ पर सिर्फ तुम्हारा ही नाम है इस तारीफ का पूरा श्रे सनी को ही जाता है उसी का गाना मैंने गाया जो लोगों को बहुत पसंद आया है अगर वो खुद गाता ना तो प्रोग्राम की बात ही कुछ और होती कोई बात नहीं इस साल हमारे कॉले कि ओधर देख ना वांटचेट अनीता तर्ड भीस सभी शाम ए अनीता तका तेरे लवने तेरे लिए बुलावा भेजा है है तुझे देखने के लिए तरस रह होगा इसे लिए बुलावा भेजा है अरे इंदू यह तो पागल दिवाना लगता है तो जल्दी जा मिल उससे इंदू एक मिनिट ओके इतना ख़तरनाक आइडिया इस्तेमाल करेगा मुझे पता ही नहीं था प्यार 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 करते रहने से कुछ नहीं होता है उसको सक्सेस करने के लिए अएडिया लगाना चाहिए मैं वहाँ आजाओंगी ओके सर आपने जो मेरी हेल्प की है मैं उसको कभी नहीं भूला पाऊंगा भूलना भी नीचाहिए एक छोटा सा नद्राइब क्यों बस यह रख लीजिए अरे यार तुने समाज सेवा की बात की ती इसलिए मैंने इसकी हेल्प की यह पैसे दिखाकर म मैंने यह काम किया है पोस्त में आ गया सन्नी को स्की माने मनीओटरों बेजाओंगा मेरा तो आज मिल जाएगा अर्वां कि अ कि सब्सक्राइब कि है कि इसके लगता है सद्कानी का मनीओटर रहा है चलो यार और प्र इसके इनक प्रस्क्राइब प्रेल काडी इंजिन से जिन्दगी की ये गाडी चलती है नोट से खरा खरा है ये नोट हाथ में ठाकिन ले तु हरा हरा है ये नोट हाथ हुमें हागिन ले तुँ अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अर बोलो मेरे भाई हर बात किजै लेल काड़ी इंग जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की एक गाड़ी चलती है नोट से दौलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू पैसे है तो हर फल तेरी चलती पैसे है तो दुनिया तेरी सुनती पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पड़ती बास तेरे साइकल हो तो फिर वो लड़की पड़ती रेल काड़ी इंग जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की एक गाड़ी चलती है नोट से जब कुडियों की बात न समझो पैसा फिर किस काम का है ये दौलत भी कहीं पे लपड़े का बन जाए भजे जौलर ले लो बेस्टन रूबी लेना सब कुछ देके कर लो खाना पीना बास तेरे पैसे हो तो नख रे ये सब सहदी हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती हो बास तेरे पैसे हो तो नख रे ये सब सहदी हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती रेल गाडी इन जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से अरे बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अरे बोलो मेरे भाई हर बात किजै हर दोलो मेरे भाई इस नोट की जैए क्यों भाई सनी सबका सेटलमेंट हो गया क्या वैसे लगभग तो सब सेटल हो गया है ये ले तेरी चाह और जीमी के लिए दूद्ध ओके ये जीमी ये ले दूद्ध पी कि ये बहुत बढ़ा ने हो रहा है समझ में कि सबका करदा ठुम कुनेकर देपष आ रहा है है के अलग अब मेरी समझ में नहीं आ रही है तेरा फर्ज बनता है कि हम मेनत करके कमा गवां में रहने वाले अपनी मां के पास दो चार पैसे भीजवा वो करना तो दूर उसके बजाए उन्हीं से यहां पैसे मंगवा रहा है इसका क्या मतलब है रैसे बात और है पोस्टल डिपार्टमेंट पियार से क्या कहले देना है देको जाचा मेरी मां के सब्सक्राइब हरे और salahpekt को मेरे सब्सक्राइब है अगर मेरे माने मेहनत नहीं क्योंती तो आज मुझे महनत करने परती मैं नौकरी नहीं इसलिए मां मुझे खर्चे के लिए पैसे बेजती है कल में पैसे कमाऊंगों तो मां खुश हो जाएगी चलो ठीक है छोटु तुम मां बैटी के खुशी इसी में है कि वो रोज तुम्हें मनी आडर भेजते रहे इसने मुझे क्या लेने देना I want 86 रुपीज मेरे सवा दुनिया में तुम्हें कोई और नहीं मिला क्या क्यों नहीं मिला है 86 रुपीज जाईए मुझे तुम्हें तो भगवान भी नहीं सुधार सकता ऐसा मत बोल छोटू वो बुरा मान जाएगा हाँ वन मिनेट ये लो चार रुपे चेंज रख लो तुम्हारे चखने क काम आए या भी सही का एक वाटर लेकर आए अच्छारम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे धूद ये नजर तनमन हम्हारे बस्ता भूपे थे बस्ता हूब mm-hm sorry एक्स्क्यूज मी येस तुम्हारा नाम सन्नी तो नहीं इतनी खुजूरत लड़की मुझे दुबारा जिन्दिगी में नहीं मिल सकती ये चांस मुझे मिस्स नहीं करना चाहिए येस सर बताईए ना आरे यू सन्नी ओफकोर्स वैसे तो मुझे सन्नी बाबू छोटे सरकार इन सब नामों से बुलाते हैं कुछ देर पहले ट्राइल रूम में आप ही गाना का रहे थे ना गाना अपने सुना था क्या सुना था अच्छा लगा अच्छा लगा कुल कोई मुझसे ना हो जाए दिंक चक आख है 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 लवली बेबी इडियट हैंस ओ हो कर्शना तुम यहां कैसे कितना दिन हो गए बेडू तेरे को देखे हुए हाँ ठीक है तै इस नॉंसेंस का लुका नाम है क्रिशना जैसी नीच हरकतें वे ऐसा देखता भी है चल बेडू चाई पीके बात करते हैं नहीं यार मैं तोला जल्दी में हूँ बस मिस हो जाएगी या बस में जाने वाली पोटी मिस हो जाएगी या बस में जाने वाली पोटी मिस हो जाएगी ए क्रिशना एकदम पटाका है रहे बिलकुल होट केक मजा ले ले क्या यार सुधरा नहीं अभी आज भी तेरी वही मेंटिलिटी है अरे उसका विना लाइफ में क्या मजा रहे हाई चिकनी सिल्भाग ओके निकाल निकाल ए तेरी शादी फिक्स हो गई तो ने बताय क्यों नहीं वैसे सोचा था कि वेडिंग काट छपने के बाद भी बताऊंगी यह क्या बात हुई कम से कम मुझे तो बता सकती थी ना अरे तेरे बगैर शादी हो सकती है क्या सबसे पहला काट तुझे ही दूंगी इंदू एक छोटी से रिक्वेस्ट है क्या हमारे marriage reception में तुझे गाना गाना पड़ेगा मैं हाँ उस दिन अनात बच्चों के प्रोग्राम में नहीं गाया था तुने जहाने दे उस दिन प्रोग्राम में गाना गाने वाले भीमार पड़ गए थी पिर सन्नी को ढूंडा और वो भी नहीं मिला इसली मजबूरियों मैंने गाया वो मेरे गाने की इतनी इज़त करती है आज मैं उसे बता देता हूँ कि मैं ही सन्नी हूँ वो असर मैं नहीं जानती है तुझे गाना ही पड़ेगा प्लीज मुझे बख्षते मैं तुझे नहीं छोड़ूगी, तुझे गाना ही पड़ेगा, एक काम करते हैं यार, वो सन्नी को कहीं से ढून कर निकालते हैं, तेरी शादी के रेसेप्शन में उससे गवाते हैं, डूंट परी, अच्छा, अगर वो सन्ने नहीं मिला, तो तुम गाओगी ना, चलो चीक, इडियर, तेरी इतनी हिमत कि मेरे साथ बत्तमीजी करें, मैंने, च्छे, मैं अच्छी तरह जानती हूं तुझे, तुम अपने आपको समझते क्या हो, हां, किसी के साथ भी कुछ भी कर लोगे, ये तो बता मैंने किया क्या, ओए वो क्या बताएगी, तुमने सब के सामने से छड़ा है, हमने नहीं देखा है, क्या, तुम्हारे घर में मा बहर नहीं है, जब देखो लड़कियों को चड़ते रहते हो, इसे कैसे लोग गारी में आ जाते हैं, चलो तुम नीचे उतरो, चलो, आदे, आते हैं, मवाली कष़गा, करतार एक स्ट्रोंग सूपर डस्ट चाहे मुझे कड़क मलाई मारके खाली दूद की सुनो मुझे असली दूद की कॉफी चाहिए थोड़ा सा भी पानी मत मिलाना अच्छी नहीं लगती जिसको जो भी चाहिए यहां पर सब कुछ मिलेगा लेकिन पहले रोकडा निकालो अका नीचे नहीं आ रहा है पैसा दोगे पलाई मारके भी दूँगा कॉफी भी दूँगा रोकडा देकर चाय पीनी होगी तो तेरा ही होटल है क्या इससे तो अच्छा है हम लोग कामत होटल में जाकर चाय पिएंगे क्यों रहे आया वाव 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 उधार पीनी के लिए मे क्यों रहा है सनी कुछ सोच रहा है तुम लोग शांत नहीं रह सकते सोच रहा है तुझे कैसे मालूम रहे यह समझने वाला दिल मेरे पास है एक बार इंसान किसी को दिल दे देता है तो वो दिल ही दिल में बात करने लगता है एक दिल वाला ही उससे समझ सकता है एक दिल व चले हो तर था चिक पाविता में चपी है तो few तक अना बहुत बड़ी बात आशा बूमें में जाना बहुत बड़ी बात है आंध्र भूमी गटाओं में तुम्हें देखा है, सपनों में तुम्हें पाया है इंदू हम सबके तरफ से तुम्हारे इस खुशी के मौके पर एक जोड़ा पाची करेंगे हम लग सम्मेल कर अब हाँ है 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 लाला लाला ख्वाबों में तुझको ही देखूँ नजर से दिल में तुम मुत्रो कभी तो धड़कने ये सुन लो ओ प्रिया ओ प्रिया हर घड़ी तुझको ही सोचूँ खाबों में तुझको ही देखूँ अक्षर में तुझको ही जड़को ही देखूँ झार सबस्दक्पको ही एड़को ही देखूँ झार सकते देखूँ रोज सपने आए तेरे सनम आके मिल जा आखे बरसे मन ये तरसे दिल को न तड़ पा तेरी बाते लगे तच को जई हो लगे मैं न जानू सनम क्या है ये अश्की हर घड़ी तुझको ही सोचूं खाबों में तुझको ही देखूं हर घड़ी तुझको ही सोचूं खाबों में तुझको ही देखूं झाल झाल चाहत भरी नजरे नहीं दिल बल का करें हम तुम ही कहो मेरे सुनम कैसा ये बंदन तेरी चाहत से है ये मेरी जिंदगी मेरी सांसों में हर पल तु है पसी ओ प्रिया ओ प्रिया हर घड़ी तुझको ही सोचूं खाबों में तुझको ही देखूं नजर से धिल में तुम मुत्रों कभी तो धड़कने ये सुनलो प्रिया, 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 प्रिया… प्रुम्ने कुची में अटिए थे खिर से हैंगी सोरी यार सोरी मैं उसे देखने की कोशिश कर रही थी वावावावावावा क्या गाना गाया है भाई भगवान ने तुम्हें सुरो का अमरित दिया है यह पंडित तुम्हें स्पेशल चाय पेश कर रहा है पीओ पेशल चाय हमारे लिए नहीं तुम लोगों को सुलेमानी सु विदाउट मिल्क अरे हमें वही देदो लेकिन जलती देदो अहां तुम लोगा लेटर कौन है माधुरी यानिकि मैं और कौन है अब बहुत चर्वी चर्गी है इज़त से बता दो तुम लोगे लेटर कौन है अपने आप को सिस्मार खासा मसता है कौन जो मेरी बहन से प्यार करता है उसका नाम पता बता मुझे नहीं बताएंगे तो क्या कर लोगे जाए की हंडी को बार फैक दोगे सारे समोसों को बाहर कर दोगे तो अगर एक बात के ओलाद है तो इस होटल का सत्यानाश कर दे तुक है तुम चुपरा हो ना तुम्हें डरने की कोई जुर्यत में हूं ना हम साथ साथ हैं देखो ठागुर साब इस होटल का मालिक मैं हूँ इस ग्रूप से मुझे कोई लेना देना नहीं है करता लीडर मैं ही हूँ देखिये आपकी लड़की उस लड़के से प्यार करती है दोनों शादी करना चाहते हैं अगर आपने शादी से इंकार किया तो आपकी लड़की जान भी दे सकती है दो फ्रेम करने वालों को जुदा करने से कुछ नहीं होगा उनकी शादी करा दीजिए इसमें बुरा क्या है वो मेरी लड़की है मैं सोचूँगा मेरी मर्जी के खिलाफ अगर वो शादी करेगी तो मैं उसे जिन्दा गार दूँगा वो किदर है भे ठाकुर साब मेरा कहना मान लिजिए उनकी शादी करा दीजिए दो दिलों को तोड़ना पाप होता है वो लड़की की मर्जी से उसकी पसंद के लड़के से उसके शादी करवाके उससे जिन्दगी देना चाहता है और तुम उसके खिलाब जाकर उसे जिन्दा लाज बनाना चाहते हो कैसे इंसान हो तुम लोग क्या बें साले तु कौन है एसे रिया का दादा है क्या हाहा क्या बें कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करदा दो कर दो अब बोल है जिस किसी ने भी मेरे पर हाथ उठाने के कोशिश की है उसे हमेशा के लिए गाउच होने के लिए मजबूर करती है मैंने आउट आउट अब यह निकर है है सारे गाउं में अकेला मैं ही हूँ मेरे निकर को हाथ लगाने वाला कोई माई का लाल पैदा निवा है अपनी निकर निकाल कर दे मुझे मेरा पसीना पोचना एला है आया बड़ा निकर वाला भाई निकर वाला कर वाल कर वाल किकर वाला निकर वाल वाल差不多 कर वाल, अ हुआव का वाल किकर आज मैंने उत्हाआ का अ ओब आ जो लो जो जो कि आए सट रासकल करन्पा गुरू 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 क्या बात है आज अपना चेरा चुपा के जा रहे हो पीडी को तरसने वाले इंसान तेरा मेरा रिष्टा क्या है मेरा उचा खंडान भरपूर परिवार है उससे बढ़कर खुशी की बात और के हो सकती है कोई बात नहीं है तुम अपने आपको सुधानना चाहते हो तो मुझे क्या तकलीफ है गुरू यह बोतल खुल नहीं रही है तुम ढखकन खोलने में एक्सपर्ट हो ना जरा इससे खोल दोना गुरू नहीं खोलूंगा भीम की तरह बल्वान हो तुम क्या फरक पड़ता है ज पागल कई का ले पकड़े से गुरू एक इसान और कर दो ना थोड़ा साथ दो लगुरू को टेश्ट्र राओ की बार पत्थर के लकीर होती है आज के दिन हम सब यूनियन वाले हैपी ते मनाइंगा आज मैं नहीं पी रहो तो किसी और करना सक्यों खराब करा तो ब्लड़ मैं आज भी नहीं भूलो मैं एक अच्छा गानक बनूं इसके लिए वही गाना साहरा है वही गाना जहां गाया तो एक लड़की ने उसे बहुत सरहा और अपने सरा आखों पर रखा उसका नाम है इंद्रा लेकिन उसे नहीं पता कि वह गाना मैंने ही गाया है और जब भी म उसके हे पैसे भी मुझे मिल गये तुम अपनी सिहत का ख्याल बख ना तुम ॉपारे जवाब के इंचजार में तुम्हारा बेटा सनी क्या सनी मनी आदर है क्या मैंनी आदर आता है तू मंजे बक्षीश देते हो भेज रहे हो तो मुझे नहीं दोगे क्या क्यो लखा कं और अरे रहने दो बेटा यह क्या? चेथी लिख रहा है हो मैं पोस्ट कर देता हूं तू मनी आदर कर दो ॉके हुआ है कि छॉब एक है, कि दे अन्हें! कि टॉई एक है? ाव, प्हाँ एक है? एक है कि एक है, कि एक है एक है, यह सही है यह देखो रमा मैम कहा है नमस्ती मैम आओ इंदू मैं तुमारी इरा देख रही थी लेकिन मेरी इरा क्यों कॉंग्रेट्स करने के लिए नहीं समझी क्या इस साल भी कॉलेज में तुम ही फर्स्ट आई हो थैंक यू मैम तुम इसी तरह मेहनत करती रहोगी तो फाइ अब आगी क्या करोगी डॉक्टर बनना चाहती हो नहीं मैम मुझे यहीं आएस की पढ़ाई करके कलेक्टर बनना है ठीक है उसके लिए तुम्हें जो भी किताबी चाहिए तो तुम मुझसे आकर ले लेना थैंक यू मैम लेकिन इसके लिए और क्या करना पड़ेगा मैम वो मैं तुम्हें बाद में बताओं गया अब अब कर दो कर दो कि उसके बाद क्या हुआ आप इंदु से मिले क्या तो ये बत आपने उंदू को क्यों नहीं बताई प्रूंड पिंदू को कहां मिले थे सर्ट झाल झाल दिवा, आज बहुत दिनों के बाद मैं इंद्रा को देख रहा हूँ, जब भी उसे बताने जाता हूँ, कि मैं ही सनी हूँ, तभी कुछ ने कुछ अन्होनी घटना घट जाती है। ऐसा कुछ करो कि आज कोई अन्होनी घटना ना हो। एक्स्कूज में, कहिए। कहिए। मतलब तुम्हे दिखाई नहीं देता? जी हाँ. मेरे साथ मजाग तो नहीं कर रही हूँ? मजाग नहीं कर रही हूँ, मैं सच कह रही हूँ. I'm blind. कहीं जूट तो नहीं बोल रही हूँ? कैसी बाते कर रहे हां? जिसकी आँखें ना हो, वो जूट क्यों बोलेगा? कॉलिज के लैब में, किसी बुन्बे की वज़े से एसेट की बॉटल फटने से? यहीं आँखें चली गए। नो! ऐसा नहीं हो सकता. ऐसा कैसे हो गया? यह नहीं होना चाहिए था. ऐसा नहीं होना चाहिए था. ए, बीच रहते पर कहे चल रहा है? मरने कह रहा है का? आज़र भाई! मा! सनी कैसा होगा पता नहीं? डक्टर, डक्टर! मैं डक्टर नहीं हूँ वो बताना जरूरी है क्या? अपली गाड़ी से एक अक्सिडेंट हो गया था. उस पेशेंट का रूम का रहा है? 106. यह जरूरी था. पूरी की पूरी बटल टुकडों में विख्र पड़ी है. तेरी यह टुकडे किसने किया है सनी? अपली पूरी था. तेरी सर, मैं घलत कमरे में आ गया है. रूम नहीं बदला. आदमी बदल गया है. तुम चिंता मत करो. सनी को कुछ नहीं हुआ. सनी को कुछ नहीं हुआ है? तुमें कैसे माला है? जिस गारी से सनी का एक्सिडेंट हुआ था ना, वो मेरी एक्सिडेंट करने के बाद भी तुम फुल बॉटल की तरह खड़ा हुआ है, और जिसने एक्सिडेंट किया है, वो तो एक कौटर में बदला पड़ा है. वे भगवान, इस कन्फूजन ने तो मुझे पागल बना दिया है. अब मुझे यहाँ क्वाटर कौन पिलाएगा भाई? अरे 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 बाप्रे, जब देखो, क्वाटर और हाप की बात करते हो, यहाँ भी पियोगे क्या? चड़ाब! क्या हुआ था पता है? मेरी गारी के सामने सनी चला जा रहा था, मैंने ब्रेक लगाएं और इसने जम्प लगा दी, यह तो बच गया लेकिन इसके दोस्तों ने मुझे पकड़ लिया और मेरी यह हालत कर दी, और मैं यहाँ पहुँच गया. जो बै, तूने भी मारा क्या? ची, मैं क्यों मारूंगा? गले लगा कर मैंने तो पपी दी. ओ, क्या है ने चाचा जी, सनी के एक्जेंट होने के बाद, सनी को उठा कर होस्पीटल में ले जाने के बजाए, यह भाई साब बोले, हम लोगों से बरदास्ट नहीं हुआ, और हमने दे दिया रखके. इससे कुछ नहीं हुआ, मैंने टेस्ट कर लिया था. अच्छा तूने की टेस्टिंग, वैसा टेस्ट करना तुझे आता है क्या? मैं डॉक्टर हूँ यार. तुम डॉक्टर हो? यह हॉस्पीटल भी मेरा है. सनी, यह पिना सर पैर की बातों से मेरा पिवाद पग गया, 86 र है मुझ पर जिसकी वज़े से उन्होंने यह गल्ती के, उन लोगों की तरफ से मैं आपसे माफी मांगता हूँ. इस आल राइट. चलता हूँ. कि मुझे आप लोगों के साथ के अरफ नहीं खेलना है. क्यों, क्या हुआ तुझे खेलnaire के लिए को स्क्किल खेलेका, क्या खेलेका तुम खुपती हूँ तुम लोग ढूड़ो हम लोग लोगा खुपी का केल खेलते हैं. वो अच्छा रहे गा. इतना अच्छा खेल छोड मा, जब मैं इंद्रा को ये पताने गया, कि मैं ही उसका सन्नी हूँ, तब मुझे इस बात का पता चला, कि मेरे कारण उसकी आँखों की रोशनी चली गई है, इंदू को मेरे काने पर अभिमान था, आज मेरी वज़े से उसकी जिन्दगी बरबाद हो गई है, जाने अन जाने चुत तेरी तो, उस दिन तो डेड़ फीट का चाकू लेकर आये थे, आज नाइटी फीट का तलवार लेकर आये रहे, सन्नी कर दो, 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 मैं तुम्हें अपने गुंडों के साथ मारने आया था, लेकिन, आज उस दिन की गलती के लिए मैं माफी मांगने आया हूंगा, जब इंसान को अपनी गलती के लिए पशाताप होता है, तो उसे माफी मांगने की क्या ज़रत है, जैरी पहले मेरे प्यार को स्विकार नहीं कर रहे थे, आज आप ये की वज़़े से स्विकार किया, बहुत जल्दी हमारी शादी होने वाली है आप हमारी शादी में आएंगे, तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा, मौका मिलेगा, तो अपना बच्चा समझ का रासिरवाज भी देंगे, शादी से पहले ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, शादी कर लो, उसके बाद हम तुम्हारा साथ देंगे हाँ, वही वही, पूरा साथ देंगे, इतना ही नहीं, शादी के रिश्यप्चन के दिन सनी से गाना भेगावाएंगे मेरा औरकेस्ट्रा, थैंक यू सर्, उमीद करता हूँ, कि आप लोग जरूर आएंगे, नमस्ते, नमस्ते, चल बेटा तुने देखाना मेरा मास्टर प्रेंट, शादी के दिन किस तरह मैंने तेरे गाने का प्रोग्राम फिक्स करा दिया मैं नहीं गाऊंगा, अभी तक तो तु गाने के लिए मोके की तलाश कर रहा था, अब तुझे क्या हो गया मेरा मन ठीक नहीं है, आज तक जभी तु गाना गया तेरा मन ठीक था क्या, आज जब गाने का अच्छा माओ का मिला तो तेरा मन ठीक नहीं है, देख यार, तुझे गाना होगा, उनकी शादी में हम लोग सब चलेंगे, और तुझे गाना गाना होगा, समझाए क्या रख्वकित आपके केंगे था यह अर। वालन था, बोला ना, तू जर्ोपरे है विए गाना क्यों नहीं गा रहा था था आएगा मैंने कहा ना बरातियों का सारा मूल्ट खराब हो रहा है और यह है कि चुपचाब खड़ा है इसे गाने के लिए बोलो न आओ चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हाँ रुतों से कहूँ आई मिलने है तू सजदा करूं सनी गाना गारा है ना हाँ वही है हाँ रात उसे कहूँ आई मिलने है तू सजदा करूं मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरी मंजिल के सांसे मेरे जीवन की फ्रीत मेरी धड़कन की गम यह दिल के तुमसे मिलके मेरे सारे ढल गए हाँ मन में तुमसे मिलके दीव कितने सारे जल गए चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं यू ही संग रहना उम्र भरत जाना सनम मेरी चाहत तुम हो तुमसे रह जहाँ तू ही मेरी दुनिया तू ही मेरा अर्मा सनम दिल की धड़कन सुन लो लो ना इंतिहा रहत तुमसे मैंने पाई हाँ तुमसे मिलके आया जीहा नैन तुमसे बाते मन की बोले सारी सुल्ले चैन तुमसे मैंने दिल के पाई सारे सुल्ले चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं कालिदास मैं हूँ कविता मेरी तुम हो सनम तुम बसालो दिल में सुन्दो तुम सजा तेरा मैं हूँ राजा दिल में मेरे रहना सनम मेरी राहत तुम हो मेरे तुम खुदा तुम मेरी चाहत हो तुम मेरे हमदम तुम मेरी राहत हो तुम मेरी धड़कन संग चल सनम युही हमारे सुन्जरा हा रूप है चाद सा सनम तुम्हारा चला है जादू आई मिलने है तु सजदा करूं मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरे मंजल के सांसे मेरे जीवन की प्रीत मेरी धड़कन की हम ये दिल के तुमसे मिलके मेरे सार ढल गए मन में तुमसे मिलके दीप कितने सार जल गए बहुत अच्छा गाता है लड़का दीमा मुझे इसके पास ले चलिए बेटा, बेटा, मेरी पोती तुमसे कुछ बात करना चाहती है थोड़ा वक्त दो के बेटा, वो आ रहा है नमस्ते सन्नी जी, नमस्ते मेरा नाम इंद्रा है, मैं यहाँ आपके पडोस में ही पड़ती थी मैंने आपको कई बार मिलना चाहा लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई मेरे पिताजी संगीत के बहुत बड़े विद्वान थे इसलिए मुझे भी बचपन से संगीत का बहुत शौक है जब भी आपका गाना सुनती हूँ मैं अपने आपको भूल जाती हूँ सन्य जी मैं बस आपको देखना चाहती थी मैंने देखने की बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी नहीं देख पाई और आज आप मेरी इतने पास हैं लेकिन मैं अपनी आँखों से नहीं देख सकती एक एक्सिडेंट में मेरी आखें चली गई आपको देखना मेरी किसमत में ही नहीं था, फिर भी आपसे मुलाकात हो गई, आज मैं सच मुझ बहुत खुशू, हमारे घर में आपको एक बार जरूर आना होगा, आएंगे ना, हाँ एक भूट म्यूज है, क्या गूट म्यूज है, इंदू कहां रहती है, पता चल गया है, उसका पूरा एड्रेस मैंने ले लिया है, मिल गया है, इंदू का एड्रेस मिल गया है, कहां रहती है, इंदू कहां पे रहती है, उसका पूरा पता हमने लगा लिया है, इंदू का एड इंदू के माता पिता नहीं है, वो अपनी दादी के साथ रहती है, उसके पिता जी बहुत बड़े संगीत विद्वान थे, वो बहुत बड़े उच्छे खंदान किये, इंदू कन्या राशी की है, वो फूलों की रानी है, तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है सनी, ओके, ओक प्यार की कशीश कैसी होती है देखना वो बारिश में भाग के चला गया हम लोग चलें क्या हम लोग चलेंगे तो बीमार नहीं पड़ जाएंगे क्या होते है तो हो जाए ठीक है फॉलो मी अगर तुने किराया नहीं दिया तो फिर क्या हो सकता है ये तू जानती है अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है वैसे में तू हमसे बहुत कुछ ले चुका आज तक तेरा बुरा हो नास पिटे तू बरबाद हो जाएंगे क्या कहा बढ़िया बरबाद हो जाओंगा क्या बे अकलो जैसी बाते कर रही है मुझे तुने क्या समझा है इंदू मैं सनी हूँ क्या सनी है मतलब बच्छोड़ से कुट्टे का बच्चा समझा था इतने लोग यहां पर गुंगे बनकर खड़े हुए हैं तो इतनी हिम्मत करके अंदर आ गया इसके मतलब तू नहीं जानता कि मैं कौन हूँ कौन है बे तू इन लोगों का रखवाला हूँ यार ऐसा नहीं लगता है इसको कहीं देखा है गौड दिल्ला दादी मा प्रब्लम क्या है मकान मालिक का अदमी है बाड़े के लिए आया है मैं बैंक से दो दिन का खर्चा किराय निकालने के लिए गे थी लेकिन बैंक बंद जब लोट कर रही तू इंदू बात्रों में नहा रही थी और ये खड़ा देख रहा था ए बुडिया जूट बोलती है तू नहाते समय इसे मैंने कहां देखा ये तो नहा के बाहर आकर जब कपड़े बदल रही थी तब मैंने इसे देखा वैसे वो पूरी मुझी कहां दि है कि यह लोग पैसे सनी जी हमारे लिए इतनी दगलीव क्यों उठा रहे है यह क्या को पूछने वाली बात है मैडाम यह सब तो सनी के लिए मामूली बात है यह पैसे तो सनी के मंगले में जाड़ पोचा लगाने वालों की पगार से भी कम है है ओ हो इतने बड़े दौलत म संद होकर इस गरीब को सिर्फ दो हजार उपे दे रहे हो ना इंसाफी है तुम्हारी जगे मैं होता तो इन गरीबु को घर खरिद कर दे देता बेचारों की किस्मत खराब है सनी यहां कुछ मत करना ए बुडिया जब देखो तब पैसा नहीं है पैसा नहीं है यह बोलती रहती हो अरे पोती तो है उसे दे दो मुझे सनी कुछ मत करना है तुम्हारी पोती देख नहीं पाती है इसलिए तुम मुझे दमाद बना लो सब ठीक हो जाएगा इंदू को अब तेरे बारे में कोई बात गलत नहीं लगनी चाहिए तुम मुझे अगर अपना दमाद बना लोगी न बुडिया तो ये किराय के जंजट से मुक्त हो जाओगी ये घर की प्रॉपटी है वो कुर्सी यार थोड़ा संभल के यार ए बुडिया तेरी उमर तो हो चुकी है पर अकल नहीं है दुबारा तुम मार्केट जाएगी थोड़ी लेट आना इधर में तेरी पोती के साथ सन्नी सन्नी आप कहा है थैंक सन्नी आपने अपने स्टेटस के मताविक बहुत समझदारी से काम लिया है आप अगर उसके पैसे के साथ साथ उसी की तरह उसे जवाब देते तो मुझे शायद और खुशी होती है कि इंदू क्या का तुमने इट का जवाब पधर से देती तो और अच्छा होता बस यही तो सुनना था मुझे कर दो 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 अब बढा मुदसरे कुछरा। करतो वाल इपकाई लुटे टाइ दो अजिए इजा है लुट छेला घलमाद अजया अजया है अजया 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 झाल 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 झा आज के बाद तु किसी लड़के की तरफ आख उठा कर भी नहीं देखेगा अरे यार सन्नी की आखों में इंदू का खूबसूरत चेरा तुने देखा क्या अरे यार पहलिया मत बुजा साब बता ना जरा सोच यार शादी तो उसकी हुई नहीं है अभी तक दोनों के बीच में रिष्टा भी नहीं है एक दूसरे को सिर्फ जानते पहचानते हैं फिर भी उसने उसके घर के भाड़े का 2000 रुपया चुकाया इस बात पर गौर किया जा तो सन्नी उस लड़की से जरूर सचे दिल से प्यार कर रहा होगा मुझा डौट है यार डौट करने से तो अच्छा यही है तू जाके सन्नी से डिरेक्ट पूछ ले सन्नी से पूछने जाओंगा तो बताएगा ने यार वो सारी बाते अपने दिल में रखता है अबे यार यह क्या मुझे लगता है कोई तेरी जान पहचानवाली आ गई है अबे गदे वो तेरे लिए होगी तो पिर चल पता लगाते हैं इस तरह क्या देख रहे हो तुम्हें मुझके इस हालत में नहीं देखना चाहिए जाओ अच्छा ठीक ठीक है जानवरों के अस्पताल से तुका बाया पता नहीं चला अबे दरिद्र ये टावेल इस तरह क्यों लपिता है ची ऐसी बाते मत करो मुझे शराम आती है ठीक है प्लंट इसे क्या हो गया यार ये नसल मेल की है कि फीमेल की है मुझे पता ही नहीं चलता इसकी बॉडी के हार्मोस फिल्म स्टायर के स्टाइल की तरह रोजवर चेंज हो रहे हैं ऐसे पता नहीं चलेगा हमें अर्जेंट में किसी डॉक्टर से इसका चेक कराना पड़ेगा ठीक है लेकिन अगर डॉक्टर को हम दोनों पर शक हो गया तो अरे सन्नी आ गया हो गया दर्वाजा खुल कि यह दर्वाजा भी बड़ी मुश्किल से खुलता है कि अगर अगर यही है ना यही है यह घर नहीं यह तो उसका बंगला है आई आए अंदर आई आई अप लोग सनी जी की फ्रेंड हैंकि पुराने मंदिर के पास का बंगला उसने बेच दिया आपने अगर खबर की होती तो आपके लिए कार भेज़वा देता था कोई बात नहीं उससे घबरानी के ज़वरत नहीं है वह आपको नहीं कातेगा उसे आमने सब ची सिखा दिया है इस बंगले में कुल मिलाकर 22 कुट्टे थे और सारे कुट्टों से सनी बहुत प्यार करता था आई आई आईए बैठ जाए यहां कुरसी है बैठिये बैठिये और कि वाज नहीं नहीं दोवर्में बहुता मर गया कह रहा था इसके बोखनेक आवाज से कानके मत्वन फढ़ जाते थे यह कौन सा कुटि Yeah G performer कौनसा कुट्टा है जो अजीब तरीके से भूए है कौनसी नसल का है अAST यह कौन सी नसल का कुत्ता है हमारी समझ में अभी तक नहीं आया सनी जी नहीं है क्या सनी वो बोर्ड अब डेक्टर की मीटिंग में अभी आ जाएगा मुझे बहुत गर्मी लग रही है एसी आउन करूं क्या इसलिए हमने एसी प्लांट इस गर के सेंटर में एसी फिट किया है पावर का कनेक्शन देने वाला होस्पिटल में एडमिट है जस्ट अ मिनिट कुट्व को बाल कराता हूं चल चल क्या करें इसने ओव रेक्टिंग को आने में देर हो जाएगा बस सनी जी बहुत अच्छा गाते हैं ना हां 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 गाना गाना तो उसकी सिर्फ हो भी है संद्ली एक बहुत बड़ी कंपनी का मालिक है यह बात किसी को पता नहीं है मझे तो इसने बताया तब पता चला ज़ अब ब्राइंच ओफिस है क्या, M.D. साब हैं क्या, हाँ, हेड़ ओफिस में गये हैं, ठीक है, मैं हेड़ ओफिस पॉन लगा के बात करता हूँ, हालो, लता, मैं बालु बोल रहा हूँ, M.D. साब हैं क्या, हाँ, हाँ, दो-दो, हालो, सन्नी, क्या कहा, पांच क्रोर बिजनेस के डिल चल रही है हाँ ठीक है यहां पर इंदू बैठी है तुमारा इंटिजार कर रही है बहुट देर से बैठी है जल्दी आजा अच्छा HOL is the ठीक है, सन्नी आई रहा है, आप सन्नी जी के ओडिटर है क्या, ओडिटर ही नहीं, परस्नल सेक्रेटरी, एरो, और भी बहुत कुछ ही, और मैं मेनेजर, मैं स्टेनो हूँ, घर बहुत बढ़िया होगा ना, जी हाँ, चोबिस उरूम्स है, बारा एसी, आठ नोन एसी, और चा आठ नेरी, टोटल 24, क्या हुआ, सामने यह स्विमिंग फूल है, हिसल गई तो पानी में गिर जाओगी, जी हाँ, वेराइटी के लिए स्विमिंग फूल भी बनवाया है सनी ने, यह स्विमिंग फूल में टालो, यह कौन आप पानी घरब कर रहा है, यह कौन एरे स्विमि थंडी हो गई, थंडी हो गई, थंडी हो गई, प्रॉटेश वर साथ, यह कौन पूल इनों ने बनवाया यह खांदानी बड़े रईस है, हां हां, पूरे एरियमें बहुत बड़ा डिष लगा आए, सुफह भी कौटर, दोपर में कौटर, शामको कौटर, और हां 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 हा बाल्टी बरबाटते हैं बड़े ही दयावान है सन्नी के चाचा जी मामा जी सब पुछ यहीं है बहुत हो गया यार हलो हां हलो बेटा हलो उसमें कभी तुम्हें अपना टेलीफोन नंबर दिया क्या यहां पर सबके सब डेर से आने हैं तुमने इस जगह पर स्विमिंग पू तो मिने मुझे खबर विजवाई थी ना मेरी वज़े से आपको तकलीफ हुई सौरी सन्नी जी मेरी वज़े से आपको बिजनेस और ओफिस का काम छोड़ कर आना पड़ा बिजनेस यह तुमसे किसने का किसने का यह तुम्हारे दोस्तों ने यह भाई साब ऑडिटर है यह मैनेजर और यह आज़ा टेनो है इसकी अलावा तुम्हारे दोस्तों ने तुमसे मोबाईल वरपात की तुम्हें पता नहीं चला मोबाईल वन मिनिट बेटा ओडिटर साहब तुम अपना मोबाईल दिखाओ यह जनाब का मोबाईल फोन यह बहुत बड़ा बंगला है इसक मैं बड़ा सिंगर बनने के लिए हैदराबास से आया हूं मौका ही नहीं मिला खर्चा चलाने के लिए केबिल टीवी में काम कर रहा हूं उस दिन पैसे दे कर तुम्हारे मदद की थी, तो शायद तुम्हें लगा होगा कि मैं पैसे वाला आदमी हूँ, आज तुम्हारे सामने मुझे पैसे वाला बता कर, ये लोग तुम्हारे सामने आज भी उस जूट को मेंटने रखना चाहते हैं, इन्होंने तुम्हारे दिल क को बहुत प्यार करते हैं ना शायद इसलिए नर्वस हो गए मैं देख नहीं सकती इसलिए मुझे पर सानभूती करके मुझे खुश करने की कोशिच कर रहे थे मुझे जूट से सक्त नफरत है जो होना होगा वो होगा ऐसा मेरा विश्वास है सनी जी आपके दोस्त आपकी इसस बढ़ाने के लिए किसी से जूट भी बोल सकते हैं इनके जूट को मेरे सामने लाकर आपने जो सच्चाई बताई है उसके लिए मेरे दिल में आपकी इसद बढ़ गई है सन्नी जी आपके आसपास कोई किराय का रूम खाली है क्या क्यों उस दिन सिर्फ मेरे एक बार कहने पर आपने उस गुंडे की पिटाई की इस बात से मैं खुश हूँ लेकिन उस जगरे की वज़े से एक घंटे के अंदर रूम खाली करने का ओर्डर मिला है यह घर तो है लेकिन यह बहुत ही छोटा है जिस इंसान का दिल बहुत बड़ा होता है उसका घर छोटा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता जाओ इंदू के घर से स्थामान लेकर आओ हाँ ठीक है करना ठीक है करने मैं का तुम से हैं मिलके हाले हाले तुम कत्मों से आ गई हो दिल में सुन ले ऐ महजबी ले ले दिल नजराना लब पे हैं हर गाड़ी बस तेरा अपसाना आओ दिल से तेरा अज़ागत तेरे हाले हाले तुम से मेरी मिल गए हैं नजरे धीरे धीरे चाहत से तेरी आया है यकी उम के खुम् हेड़ के पंदेर तुम हो मेरे लिए जीना तेरे लिए मेरे सनम तुम मेरी आशकी दिल में जल दिये जाना तेरे लिए मेरे सनम तुम मेरे जिन्दगे तु तिकल अंजानी अब तो तु है दुनिया मेरी तुमसे है जीवन मेरा तुझ मेही देखू सवेरा तुम जो नहीं तो कुछ नहीं यारा दहीं देसे तुभारे में तो पूजा करूं महका महका मनिये महका तुमसे है मिलके हौले हाले तुमसे मेरी मिल गई है नजरे मनिचा इजरे निके साथ सुमो सनम मेरी हम तो है बस तेरी बन जाओं मेरा निदिल की तेरी रपे तेरी पाते दिल में तेरी यादे तुमसे हुई आरी दिल की तुम मेरे रब माना तुम मेरे अब जाना तुही मेरी दिल नशी तुम हो खुशी तुम हो हसी तुम बन दगी बिन तेरे अब जीना सकूं महका महका मन ये महका तुम से है मिलके हुले हुले तुम कदमों से आ गई हो दिल में सुन ले ऐ महचा भी ले ले दिल नश्राना लब पे है हर घड़ी बस तेरा अफसाना आओ दिल से तेरा में स्वागत तेरी हौले हौले तुम से मेरे मिल गए है नजरे धीरे धीरे चाहत पे तेरी आया है यगी देवा अकेले तड़ते हुए दिल को आज तुमने सहारा दे दिया है अब उसे मेरे दिल से कभी दूर मत करना इंदू के साथ जो हासा हुआ वो मेरे कारण हुआ है जब तकि यह सच्चाई में उसे बता न दू तब तक संभाल लेना आज यह सच्चाई बता कर मैं उसे और दुखी नहीं करना चाहता इस लिए आज ये बात उसे नहीं बता रहा हूँ जब ये बात उसको पता चले, तो वो मुझे माप कर दे, मैं बस इतना ही चाहता हूँ जब वो मुझे माप कर देगी, तब मेरे जीवन में सुख का सागर लहराएगा बस इतना कर दो भगवान सन्नी, ये लो चिठी, तेरी माने भेजी है सन्नी, कहा है तेरी गैंग, चिठी आया है तो कोई नहीं मनी ओर्डर आया तो सब के सब जमा हो जाते हैं तुससे पहले मुझे पर तूट परने के लिए, तो चिठी पर मैं चलता हूँ प्यारे बेटे सन्नी को, मा का प्यार भरा आशिरवाद, मैं यहां ठीक हूँ तु भी वहाँ ठीक हो गया, इसी भगवान से प्राक्ना करती हूँ इंदू के साथ जो हाथ सहुआ ये सुनकर, बहुत धूख हुआ तु जानकर किसी का भी नुकसा नहीं कर सकता ये मैं जानती हूँ बेटा, जो होना था सो हो गया तेरी वज़े से हुआ, ये बात तु उसे मत बताना तेरे सिवा उसका कौन सहरा है बेटा उस संधी बच्ची को तेरी जरूरत है बेटा जब वक्त आएगा, तब सारे सच्चाई पता चल चाहेगी तब तब तुझे खामोश रहना पड़ेगा बेटा तेरी खुशी के लिए ही मैं कह रहे हूँ, तेरी प्यार इमा बिंदी लगा लो बेटी, चीख है दादी मा इंदो, तयार हो गई? मैं तयार हूँ अरे, ये क्या है इंदो, बिंदी गलत लगी है, देखे नहीं लगा सकती थी? गलत क्या, सही क्या, मुझे क्या पता, मैं तो बस अपने हिसाब से ही तयार हो गई, देखा, आप फिर से भूल गए ना, कि मैं देख नहीं सकती हूँ सॉरी, दादी से कह कर ठीक से लगवा सकती थी न रहने दो, उन्हें घर के कामकार से फुर्सत मिलेगी तब ही न, सिर्फ एक बिंदी ही तो गलत लगी है, उन्हें क्यों बुला रहे हो, आप खुद भी तो सही कर सकते हैं न ओके अब चले क्या, एक मिनिट रुको, अभी आता हूँ क्या हुआ भागवान, ऐसे क्यों देख रहे हो, मैंने तुमारे भाग से इंदू के लिए एक फूल तोड़ा इसके लिए नाराज हो, सौरी देवा, मैं इंदू से कितना प्यार करता हूँ तुम जानते हो न तुम अकेले ही नहीं, इस बाग के सारे फूल जानते हैं, देखो, वो भी कितने खुशी से मैक रहे हैं देवा, इस एक फूल के लिए तुम उसे नाराज मत होना, प्लीज इंदू, खड़ी हो जाओ, क्यों? अरे पहले खड़ी तो हो, इस तरह मोड़ो, लेकिन क्यों? यह गुलाब तुम्हारे बालों में लगाना है इंदू, तो हम चलें? हाँ, ठीक है क्या हुआ सनी जी? एक मिनिट दादी मा? हाँ, यहाँ जल्दी? हाँ, हाँ, आ रही हूँ बबा जरा ऐसे देखे न? क्या हुआ बेटा? इंदू का सब कुछ सही है क्या देखो? अब क्या कमी है बेटा? महालक्ष्मी की तरह तो लग रही है अब तुम्हे मुझे बताओ बेटा, इसमें क्या कमी दिखाई दे रही है तुम्हें? मेरे दिल का टुकड़ा है यह तुमसे जो भी लड़की शादी करेगी ना, वो बहुत ही किसमत वाली होगी तुम बहुत ही नेक लड़के हो, वो सब तो ठीक है दादी, सब कुछ ठीक है जरा एक बार देख तो लो, यह कपड़े, यह बिंगी सब कुछ ठीक है बेटा, यहाँ यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, क्या हुआ सणी जी आप इतनी अजीब जीब बाते क्यों कर रहे हैं? बहार चलना है, तुमने ब्लाउस कहां पर सिलवाया है? जहां से हमेशा सिलवाती हूँ, क्यों? क्या हुआ? कदे, जिनको पेटी क सिलना नहीं आता है, वो बलाउस भला क्या से लेंगे, आइंदा अच्छे टेलर से सिलना, लेकिन क्यों? देखो, राइट सट का गला कितना लूज है? लूज? अब चले? चले. डोंट बरे इंदू, तुम्हारे बारे में सनी ने सारी बाते बता दी हैं, तुम्हे एक्जा थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच्छ, अरे बेटा, इसमें थैंक सिक्या बात है, एक अच्छे स्टुडेंट को उसे उसका इंसाफ दिलाने के लिए, मैंने अपना फर्ज निभाया है, बस, इस माई मिनिममम ड्यूटी, थैंक यू सर, इंदू, अब चले, नमस्ते सर, ग एक्जाम्स के लिए, इस हालत में भी पर्मीशन मिल जाएगी, इसकी उमीद नहीं थी, आज मैं सच में बहुत होश हूँ, इसलिए एक छोटी सी ट्रीट, एक्जाम में बैठने के लिए पर्मीशन मिल गई, उसके बाद, उसके बाद, एक्जाम में पास होने की कोशिश कर उसके बाद शादी ना लगता है मैंने आपका कप उठाकर जूटा कर दिया आपके लिए दूसरा कप मंगा दू किसलिए आपके लिए मुझे यह चलेगा मैं तुम तोब नाराज हो गये मैंने तो मुझाए इक्षन किया है तुम रियल अक्षन में और भाई वेश्चरीम खा गया जोश कैसा कि अइसमें कुछ खास है क्या उसस इस इन अस्पताल में मुझे भरती होना पड़ा लगता आज भी मेरी ही बारी है तो ऐसे मोहतर्मा है कौन हूं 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 समझ गया आइस क्रीम में जोश्वारा क्रीम कहां से आया ऐसे कोई बात नहीं है ऐसा खुश नहीं है तेरे दिल के अंदर क्या चल रहा है मैंने सब पढ़ लिया यह सब तुम मुझसे क्यों चिपा रहा है वो तर्मा से तुम प्यार कहते हैं इस खुशी में हमें नहीं मिलवाओगे नमस्ते सुनिए यह देख नहीं सकती डॉक्टर आयम सॉरी मैडम मैं जाने बिना क्या क्या कह गया तुम्हें जर्म से नहीं दिखता क्या नहीं डॉक्टर एक हाथ से में मेरी आखें चली गई बेटा सन्नी रिश्टोफर मेरा दोस्त आये स्पेसलिस्ट है जो जर्मनी से आया है और जल्द ही लोटने वाला है अगर मुझे पता होता उससे समय लेकर इस बच्ची को उससे दिखाने का इंतिजाम करा देता डॉक्टर डॉक्टर वो कब जाने वाले हैं दो तीन दिन के अंदर उससे पहले किसी तरह उनसे अपाइटमेंट फिक्स कर सकते हैं कोशिश नहीं डॉक्टर आपको मेरी हेल्प करने ही पड़ेगी ठीक असन्नी पहले इससे मेरे हॉस्पिटर में लाओ कि डॉन गरी बेटा तुम फिर से देखोगी चलता हूं थैंक यू हाई चिकनी थैंक्स इंदू शर्ट पर थोड़ी आइस्क्रीम लग गई है साब करके आता हूं हुम हाई क्रिष्णा उस दिन बस्टोप पर मिला था सिंपल से बात करके निकल गया आज जी बरके बैटके बात करते हैं कमान नहीं या मैं एक फ्रेंड के साथ हूं इसको आपन तेरे साथ दूसरी बार देख रहे ला है बहुत बड़ी आइटम पटा है रे बिलकुल वनीला ऐस्क्रीम की तरह ए उसके बारे मैं असी बात मत कर उसके विगर के बारे मैं आपन तारीफ कर रहा तो क्या गलत कर रह बड़ आप बोड़ी अजिए टूड़ी आप मार गजाए टूड़ी आप इस अ इसके बारोड़ी आप आप आपिए उसके और आपका रह याट। मुझे नहीं चहिए तूड़ देना मुझ को अर्यट ओड़ी आपशूड़ा अवा कि इंदू चले यहां से सनी जी आप आगए देखिए देखिए कृष्णा को देखिए यहां पर भी आके तोड़ पोड़ कर रहा है उसी की वज़े से अज मेरा यह हाल हुआ है सनी जी असल में क्या हुआ तुम्हें बता नहीं है क्या नहीं सनी जी उसे मैं अच्छी तरह से जानती हूँ वो एक नंबर का मवाली है उसे कितनी बार गुंडागर्दी करते हुए देखा है मैंने मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से मैं आज अन्दी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से मैं आज अन्दी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से खुषिकी बज़े से अब अब बोस्ट दो चाहे ले क्याना लाओंगा पहले दोनों पिछला हिसाब किलियर करो अपने जेब से पैसे निकालो उसके बाद इहीं चाहे मिलेगी अब बहुत महान आजमें हो तुम करतार तुम अगर दो चाहे दोगे तो तुम्हारा खाली हो जाएगा ऐसा यही भर देंगे यार अब ऐसा नहीं चलेगा भाई पुराना हिसाब चुकाओगे तो ही चाहे मिलेगी यह क्या यार आज कल यह बहुत स्ट्रॉंग फैसला ले रह अरे यार मुझे एक डाउट है यहां खाना बंद करना चाहिए ऐसा डाउट तुझे क्यूं हुआ लेकिन यह भाई ने तो पकोड़े का ओडर दिया है वो पकोड़े खाना में चोड़ दिया करतार के होटल का पकोड़ा खाने नीच यह पाप रेक्ट है चाहे तु एक बा पकोड़ा केंसल क्या स्वामी ए शानवय अपा हाँ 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 हमने ओडर दिया तो लोकल चाही भी निया अभी इस पेशल चाहीं दे दिया और इसके बाद चाह कॉफी हॉलिक्स बूस्ट बॉन बीटा इडली उपमा डोसा पूरी बाजी सब मिलेगा सब ला कस्टमर को भगाना शुरू किया तो सुपर चाह देने लगा अगर इसके होटल को मेंटेन करने लगे तो दूद वाली देखो स्वामी के जाता ही पाटनर आ गया आओ सन्नी बहुत सही वक्त पर आयो देखो ओडर देते ही स्पेशल चाह आ रही है ए बालू तेरे पास चार हजार चार हजार में कितने शुनियों होते हैं मुझे पता नहीं है इतने पैसे किसले चाहिए तुझे जर्मिनी से एकाई स्पेशलिस्टा है इंदू को वहां दिखाना है हमारे पास होते तो चार लाग भी दे देते लेकिन डॉक्टर का अपाइंटमें मिल गया क्या हाँ है यार क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है अचा सुनो यह यह अंगूटी तुम बेच सकते हो क्या यह क्या सन्नी माने तुझे बड़े प्यार से दी है यह अंगूटी बुरे वक्त में भी तुने इसे नहीं निकाला एक लड़की के लिए तु इसको मैंने इंदू के अधिसे पैसलिया, प्लीज निकला बाई बाई निक्कर वाला भाई तुम यह आवाँ बटा क्रहे हो अब मुझे द्म नहीं है तुम सही बताओ तुम अड्रस जानते हो यह नहीं जानता हूं तु किस से बात कर रहा है जानता है इस शहर के हर गली का एड्रेस में जानता हूं तू कहता है मैं ने जानता है बैठो यहां बेठाकर मुझे पागल खाने बिजवाओंगे यह बात नहीं है दास यहां से स्ट्रेट जाकर राइट को मुड़ जाना चौड़ वे चौड़ चौड़ पर नहीं होने वाला मैं तेरी मुंडी किसका रास्ता देख रही हो तो मजशन बसका आई यह लड़की अपने मादव यह शुक्रवार है ना तुम लोग ने पूजा नहीं की मैंना कुछ पंडितों को बोलाकर बड़ी शान से पूजा करने वाली हूं हम मादव मुझे लाइन मारने के लिए ये मावाईली लोग ट्राई कर रहे हैं, इन्हें मत देखो आप किरकार तु धीरे धीरे करके माजरी बन गई, तुझे किसी की नजर न लग जाए, समझी ए मिस्टर, लेडीज लोग के सामने तुम ऐसी वलगर बाते मत करो, तुमारे मावाईल नहीं है क्या, हाँ थेटा, चोड़े, अपना फ्लैश बैक भूल गई क्या, एबल का कनेक्शन देते हुए तु चोरी से, मुझे से लिपटकर मेरे पैरों पे अपने पैर रखती थी न Bethilymot, आप कष्रमा गिज मेरा एर्या है, तुम जैसे मवालियोन को अरेस्सकर नहीं मेरा मकसाद है, और तुम जैसे मवालियों को सड़क पर गुमने की बज़र लोक प में हो ला चाहिए, यह मेरा happiness… भाय.. नहीं है जा है बस में जाना है चल चलने यह से विनायक मैं इंदू को डॉक्टर को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ विनायक अगर तुम चाहो तो उसे दोबारा आखों की रोशनी मिल सकती है मुझे नहीं चाहिए ऐसा क्यों हमेशा तुम उससे मांग के लेते हो आज मैं दे रहा हूं तो तुम मना कर रहे हो वह मान इस बार मरिया और नहीं भेचा है गाहों से टेलीग्राम आया है टेलीग्राम मा अब नहीं रही संदी कि तुम्हारे सारे दोस्त लोग तुम्हारा मनिया डराया सोचकर देखोना खुश्या मना रहे हैं है है आज जी सब्सक्राइब कि आप जड़ा यहां आए है कि या अजी महर्मानी करके ये बात किसी को मत बताए है बाद मैं बताऊंगा अभी जाईए अच्छा कि तेरे कहने के मुताबिक मैं अंगुठी बेचकर पैसा लाया हूँ छे पता होता कि मनियॉडर आ गया है तो मैं मा के दूई यह अंगुठी नहीं बेचता यार वालू अब सब कुछ खत्म हो जाया सनी जी डॉक्टर के पास कब चलना है चलते हैं मैं आता हूँ सकती अर मैं आजुठी उन सुद्टंसी के दित कर ल杜ू से के दुल मैं आता ही ओन raspberry का लग какая नहीं हैं खो अघगन हैं? मा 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 इंदू चलो चलते आज आपने फूल नहीं लगाया फूल मुर्चा गया है चलो दादी मा क्या बेटी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं अच्छा सनी आप ही है ना हाँ डॉक्टर ने आपको अंदर बुलाया है का मान सनी डॉक्टर यह मिश्टर सनी रिष्टोफर प्लीज भी सीटल चेकप हो गया है यह तुम से कुछ बात करना चाहते हैं कुई बात नहीं डॉक्टर जो कुछ कहना है मेरे सामने कहिए ऐसे पढ़ने से आखो की रोशनी पुरी तरह जा चुकी है ऑप्रशन के बाद भी चीक होना ना के बराबर है देखो यह डिप्रेस हो जाए कि इसलिए अकेले में बात करना चाहते थे डॉन्ट वरी सनी आई विल गेव लेटर तु आई बैंक अधा तु रमेश हैड अफ देपार्टमेंट ही विल दो बेस्ट थेंक यू डॉक्टर थेंक यू सो मच्व डॉक्टर ने आई बैंक के लिए लेटर दिया है लेट्स गों ट्राइए थेंक यू दॉक्टर अल दाइस इंदू चल यू संदी जल्दी चल यार क्या हुआ पोस्ट मेंने सब बता दिया है तू चल यार चल आजा संदी क्या हुआ संदी जी दर्वाजा खोलो कुछ नहीं दो आज़ा संदी आगे है बीटा अरे तेरी मात पुछे देंके बगरी चली गई रहे माका है माका है उससे सम्शान गाट लेकर गये हैं उसकांतिम सास्कार करने के लिए बीटा मा मा ये सनी सनी मा आसनी सनी रुक्जा मा सनी सनी स्वाँ जोज़ा समल्ज़ा मेरे भाई समल्ज़ा सनी आँ मुझे आखरी बार मा के दर्शन करने का मौका भी नहीं मिला भाई तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया ये बात नहीं है सनी तुझे ख़बर विजवानी के हमने बहुत कोशिच की लेकिन माने रोक दिया अपने अंतिम समय में माने इंदू के लिए अपनी दोनों आखे दान कर दिया हाँ भाई मा की सांसे चल रही थी तभी ऑप्रेशन करके उनकी आखे निकाल ली गई ऑप्रेशन के बार मा के पार्थिव शरीर कोला कर मैंने अगनी के हवाले कर दिया मैंने अगली कहवाले कर दिया इन्दू बेटा, सनी इस वक्त अपनी माँ को लेकर बहुत धुखी है और वो अखेला पड़ गया है, तुम जाकर उसे होसला दो बेटा सनी जी इन्दू, तुम देख सकते हैं हाँ इन्दू, तुम इस दुनिया को जरूर देखोगी माँ अपनी दोनों आखे तुमारे लिए छोड़ कर गई है, अब तुम जरूर देखोगी माँ की आखों से तुम देखोगी मैं जानती हूं सन्डी जी कि इस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी सारे गम को सीने में छुपा कर सिर्फ मुझे खुश देखने के लिए मेरी परीक्षा ले रहे हैं आप सन्डी जी अगर मैं नहीं भी देखूं तो उससे मुझे फर्क नहीं पड़ने वाला मैं भगवान की मर्जी समझ कर आपकी आँखों से देखूंगी लेकिन एक बात मेरे इस मन में रह जाएगी जो मेरा सहरा बना जो मेरे लिए जी रहा है उसको मैं अपने मन की आँखों से देखकर खुश रहने की कोशिश करूँगी और अपने मन के देवता को एक ना एक दिन जरूर देखना चाहती हूँ जानते हैं क्यूँ मैंने आपकी मम्मी को नहीं देखा लेकिन उन्होंने अपनी आँखें देखकर मेरी जिंदिगी में खुशियां बनने की कोशिश की है उस देवी जैसी मा को भी भगवान ने अपने पास बुला लिया उन्हें तुमें देखने ही सकती लेकिन अब मैं आपकी मा की आँखों से आपको एक बार देखना चाहती हूँ सिर्फ एक बार आपको देखना चाहती हूँ आपने जिस सिंद्रा को एडमिट किया है उसको ऐसी कोई प्रॉबलम नहीं है उसके सारे टेस्ट मैंने कर लिए है उसका उप्रेशन करने के लिए शी इस परफेक्टली ओल राइट आई बैंक को मैंने इंफॉर्म कर दिया है जल्द उप्रेशन कर लेना चाहिए तेंक्यू डॉक्टर जो पैसे आपने दिये थे वो खत्म हो गया आगे के काम के लिए एक लाग रुपए जमा कराना पड़ेगा एक लाग रुपए? जी हाँ आप एक लाग रुपए का अंतिजाम कर लेंगे तो उसकी आँखों की रोशनी आजाएगी और वो देख सकतेगी इसलिए आपकी माने इतने प्यार से जो आखे दी है उसके काम आ सकती है देखो भाई एक बेटा होने के नाते अपने पिता के लिए तुम्हारी तड़प मैं समस्चता हूँ एक डॉक्टर की हैस्सेट से कह रहा हूँ ओ नेगेटिव ग्रूप की किड्नी डोनेट करने वाला इंसाल मिलना बहुत मुश्किल है आप एक बार पूना में ट्राइ कीजिए नहीं डॉक्टर, वहाँ पर किड्नी देन वाले वेक्तिनू अगर आप उनानू कोई मेल गया तो ओ मैंनू फोन करांगे किसी भी तरह करके मेरे पिता जिनू बचा लो डॉक्टर साथ, प्लीज मैंने अपसे अभी-अभी कहा ना ओ नेगेटिव ग्रूप का आदमी मिलना वाकिए बहुत ही मुश्किल है और अगर वो मिल भी जाए तो इसकी क्या गैरिंटी कि अपनी किड्नी देगा डॉक्टर येस मेरा ब्लड ग्रूप और नेगेटिव है, किड्नी मैं दूँगा थेंक्यू रब्बा प्रा, आज मैं टाई बजी दी फ्लाइट से पूना जा रहे हैं आजी हाँ प्रावा सर मैं अपनी किड्नी देने के लिए इसलिए तयार हूँ क्योंकि मुझे इंदू का ऑपरेशन कराना है ऑपरेशन का पैसा जमा करके मैं ग्यारा बजी तक पूना पहुँच जाओंगा ऑपरेशन के किनना जमा करना है एक लाख एक लाख दस लाख भी खर्चा होए तो परवानी इत्थे इंदू दी जिम्मदारी मेरी उत्थे मेरे पिता जीनू बचान दी जिम्मदारी थ्वड़ी पहले पैसा लेकर हॉस्पिटल वेच जमा कर दो थेंक यू सर ओके मैं आज ही की फ्राइट से पूना निकल जाओंगा थेंक यू सर थेंक यू बरी मच मैं तेरे लिए दूद लेकर आती हूँ बेटा ठीक है तादी मा अरे बेटा अभी नर्स कहके गई है शाम को आपरेशन करेंगे तुम्हारा हैसान का बदला मैं इस जीवन में कभी नहीं चुका पाऊंगी भगवान तुम्हें खुश रखे बेटा अब तुम लोग बाते करो मैं नाश्ता लेकर आती हूँ सनी जी ओपरेशन के लिए पैसों का इंतिजाम हो गया क्या उसकी चिंता तुम क्यों करती हो तुम्हारा ओपरेशन ठीक से हो जाएगा सनी जी इस वक्त मैं क्या सूच रही है आपको पता है जब मेरी आखों की रोशनी थी तब सिर्फ मैंने आपके गाने को सुना था और आज आप मेरे सामने हैं और मैं आपको देख भी नहीं सकती मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको देखने का सपना जरूर सच होगा जब मैं अपनी आखों से आपको देखूंगी उस वक्त की हुशी मैं इंदू इंदू बैचाओ बैचाओ इंदू ये मौका तुम्हे इतनी जल्दी नहीं मिलेगा आप ऐसा क्यों कह रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है ऑपरेशन के बाद जब तुम देखने लगोगी उस समय अगर मैं तुम्हारे सामने ना रहू तो मतलब आपको देखने के लिए मुझे एग्रीमेंट साइन करना होगा चेचे तुम ऐसा क्यों समझ रही है सनी जी आप हमेशा मेरी मन में रहे हैं मैं आपकी पूजा करती हूँ जब मैं देखने लगोंगी तब आप मेरी सामने नहीं रहोगे तब तो मेरा देखना ना देखना कोई मायने नहीं रखेगा सनी जी सनी जी मैं आपको अंधेपन का साहरा ही नहीं अपने जीवन भर का साथी भी समझने लगी हूँ बगवान के लिए आप मेरा ये सपना मुझ से छीनने की खोशिश मत कीजिए ओपरेशन होने के बाद सबसे पहले मैं सिर्फ आपको देखना चाहती हूँ उस वक्त मेरे सामने आप रहेंगे इसी आशा से मैं ओपरेशन थेटर में जाओंगी हाँ अजयर जाओंगी है कर दो कर दो कर दो कि एक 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 चोटी सी मदद करेंगे प्लीज बोलिए इस सूटकेस का ध्यान रखेगा मैं अभी बातरूम जाकर आता हूँ ठैंक यू अध्यू कि इंस्पेक्टर एक चुछ भाँ कि इसमें अर्ट्री डीफ्च किशनी जानता यह बंद आता अट्री अध्या आप इतने साल जेल में रहे ये बात इंदू जानती है क्या वो नहीं जानती पहले में इंदू की नजर में एक शरीफ इंसान था अब बार में फोटो छपने के बाद उसके और दुनिया के लिए टेर्रिस्ट बन गया हो लेकिन इस वक्त इंदू हैदराबाद में कहां है कैसी है ये बात आप नहीं जानते हैं इंसान अपने दिल में जिसको बसा लेता ह है उससे दूर होने के बाद उसे कितनी टेंशन होती है ये बात आज आप से मुझे पता चली अब इंदू को कहां तलाश करोगे वो जब तुम्हें मिलेगी उसका रियक्शन क्या होगा ये जानने के लिए हम बहुत बेचैन है सर क्या हम भी आपके साथ चल सकते हैं क्या है बेस्ट अफलेक्स है यात्री गर्ण क्रिपया ध्यान दे बाइश जाना ये जाना है यहां पर नहीं थोड़ा और आगे लो थोड़ा आगे पीछे करके मुझे कबसे गुमा रहे है उतको आपको पता निये कहां जाना है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है वो लोग यहीं पर तो रहती थे रोट के दोनों तरफ छोटी छोटी दोकाने हुआ करती थी अब तो एक भी नहीं यहीं तो बात है साथ साल के अंदर ये एरिये का नक्षा ही बदल गया है यहां पर डेवलप करने के लिए कॉर्परेशन वालों ने यहां के सभी लोगों क को दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया है अब यहीं में रोट बन गया है पता नहीं बर्सोबाद कहां से चले आते हैं कि ए तुम बाहर उत्रों साथ साल पहले का एडरस लेके मेरे आटो का टाइम क्यों घोटी कर रहे हो चलो जाकर पैदर ढूंड़ो कि अज़ा हलो यहां एक घड़ी वाला टावर था तुम्हें पता है घड़ी वाला टावर मैं तो कभी देखा नहीं शाप जी मुझे पता नहीं है यहां पर केबल टीवी वाले कोटेश्वर राव रहते थे उनका एड्रेस बता सकते हो मैं पांच-छे साल से नौकरी कर रहा हूं मैं तो यह नाम भी नहीं सुना शायद पहले रहता हो पता नहीं मैं नहीं जानता आप बाजू की विल्डिंग में पुछ लीजिए हाई साप यहां पर नंदू जी की एक होटल हुआ करती थी इस वक्त तो कहां पार है कुछ पता है अच्छा वो पंडी जी चायवाले के बारवेकर है उन्हें दूसी जगर देकर यहां ब्रिज बना दिया गया है अभी सिर्थ एक मंदिर बचा है दुर्गा माता का प्लक कि प्लक कर दियो कर दो अरे जिम्मी जिम्मी यार कितने साल हो गया इंद्रा को देखे हुए कोई बात नहीं तू तो मिल गया न कहां यार तुम्हारे सब साथी इंदू कहा है कुटिश्वराव कहा है और सब लोग कहा है खेर चलो तू तो मिल गया न बस अब मेरी हिम्मत बढ़ गई है हम इंदू आप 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 है है इंदू इंदू कि अध्याद नगे अध्याद हुआ है अध्याद अरे दास हां सद्नी दिखाई दिया यार काहा है वो यहां कब है वता नहीं कब है लेकिन गारी के पीछे दोड़ रहा था चल दिखते है इंदू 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 गारी रोको इंदू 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 मुझों से बात करनी है इसको डगे जिम में डालो सब्सक्राइब सनी सनी रुखचा बेटा इस तरह भागते नहीं आपका बच्चा है हाँ मैडम नाम क्या बताया मैं ही सन्नी हूं उसे यह बताने का माका मुझे कभी नहीं मिला तुम अपने मन में जहांकर देखो मैं आज भी रही पहचान सको तो पहचान जाओ क्यों बे दिखाई नहीं देता क्या अरे क्या इतना चिला रहा है वाई पीड कम रखो गाड़ी के ओपर सायरन होते हुए भी इतनी स्पीड में गाड़ी लेकर आ रहे हो इसमें रिक्षा वाले की क्या गलती है चलो ठीक है ठीक है की गई गलती के लिए अगर तुम मेंटी सिक्स रुपीज फाइन भर देते हो तो ही तुम यह आते जा सकते हो वरना नहीं एट्स आल यह अटो ड्राइबर तो कुछ नहीं बोल रहा है तू कौन होता है बोलने वाला एक इज़्जत से बात करो एओ पबलिक वैसे तो रिष्टे में तुम मेरे भ अगर जाता है यह पीछे भागते वेख्यों जा रहा है आज कल यह पुलिस डिपार्ट्मेंट भरती हो गया है क्या हलो जिमी जिमी आएं कमिंग एए जिमी क्या कर रहे तो एए तुझे क्या हो गया वह म quéन है क numby सभी सब्ख्राइक है था कि सब्सक्राइब हते विह तर्फ दे या नहिए नमें लुट Damn कि न को पाची को मारा है पता ढल्य करना होगा過去 है ये पता स्री शनी के और तो किसने मेरे पच्चे सानी को मा रहा है बता रहे बता को यह बात पता से लिए जानता है क्या होगा क्या हो जाएगा क्लेक्टर साहिबा ने इसे मारने के लिए हमें आज इस दिया था करें आज जब वार जो क्लेक्टर शाइबा ने मारने के लिए है उन्हों नहीं कहा है रिश्वास निए जाकर पूछ लो है रोंड़ा इसलिए यह ड़ो है पंतर मिर्ट के लिए मीटिंग रुग भी तो क्यों फरक ने पड़ेगा ओक कलेक्टर में साहब बहारा जाओ इंदू बहारा बहारा इंदू एंदू इजद से जाकर उसे माँ भी मांग ले क्यों चिल ला रहे हैं जजबात में बहारा था में साहब माफ कर दीजे गलती हो गई पुलीस वाले ने माल कर जीप पे किसको डाला आपको पता है पता है पता होतो हुए भी तुमने उसे मरवाया मेरे कहने पर ही पुलीस नों से अरेस्ट किया है तो आप क्या कर लेंगे तुम अपनी एक भूल कर बाते मत करो मैं कुछ नहीं बूली हूं लेकिन आप खुद अपनी DANबूल रहे हैं आँ बैटी मैं बिल्कुर इस्काभील नहीं हो आज तुम एक बड़ी और बन चुकी हो जिसके हातना कानून है एंक की हो कि इंसानियत के धन्प को भूल गई हो तुम नारी कहलाने के लाइक दियो इन्हें गेर से बाहर निकालो हिंदू अगर हम जाने में तुछ से गलती हुए तो जाकर उससे माफी मांग ले ऐसा नहीं हुआ तो दुबारा कभी उससे नहीं मिल पाऊ कि हिंदू जाओ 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 भी करो एसानि नहीं जाओ युदु भर्णल ख संय पुले अण्छाहे संय श्रिवंशने स्टॉप डबस संय श्रेट श्रफॉ सबस्टॉप ज्रोप अपसानी की बाद यह कि आप संदीजी है ना आप संदीजी है अ कि आप संदीजी हो क्या बताओ ना प्लीज यह मेरे चंदीजी कोई है आप कोँ है यह गाना तुत अमेरे संदी ने सिखाया क्या तुम जानती हो कि वो कहां पर है सत्यम शिवम सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम हिदय में बसती तुम मेरे दिल की दुम्रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना क्रदय में बसती तुम मेरे दिल की दुम्रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना प्यार में तेरे तो कर दू जा कुरबान खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तु आये सच में मिली न कभी तेरी पूजा करना मेरा दिल ये चाहे सनी जी आप मुझे छोड़कर इतने दूर क्यों चले गए थे बताये ना क्यों चले गए थे मैं आपके आने की रात कब से देख रही हूँ कहां चले गए थे आप सनी जी मेरी वज़े से आपको इतनी तकलीफ से नहीं पड़ी आप मुझे खुद नहीं बता सकते थे कि सनी आपका नाम है और आज मैंने ही आपको अरेस्ट करवाया तब भी आपने नहीं बताया कि सनी जी आप हो मुझे बता नहीं सकते थे क्या ओप्रेशन होने के बाद जब पट्टी खुल रही थी तब सबसे पहले आपको देखना चाहती थी सनी जी आज मैं जिस पोजीशन पर हूँ वो सिर्फ आपकी वज़े से है यह ओधा यह इसद यह सब कुछ सिर्फ आपकी वज़े से है सनी जी आपका यह है साथ मरकर भी नहीं चुका पाऊंगी आज आप मेरे साम्दे हो आण मैं आपको पहचान भी नहीं पाई सनी जी मुझे माफ कर दीजे मुझे माफ कर दीजे इंदू इंदू तुझे ढूंड ये नजर तनमन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनुम तू है सुकुम तेरा रूप देखना जजनी हम चाहे सत्कम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं